अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ जरूरी इंपॉर्टेंट जानकारी बताएंगे। अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सऊदी के एयरपोर्ट के कुछ नए निर्देश जारी किए गए हैं जिसके बारे में सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए। अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हो, सऊदी अरब का सफ़र करने वाले हो, तो ऐसे में इस वीडियो को आपको पूरा देखना चाहिए, क्योंकि आपको लेकर जद्दा एयरपोर्ट प्रशासन की तरफ से और अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए एक नई सुविधा और नए निर्देश जारी किए गए हैं। हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे और रिलेटेड जानकारी भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जो वीडियो पूरा देखें तक पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हम आपको बताते हैं कि ये अपडेट उन लोगों के लिए खास है जो लोग सऊदी अरब के अंदर रहते हैं और अपना सफ़र अभी करने वाले हैं, क्योंकि बड़ी संख्या में सऊदी में उमरा तीर्थयात्री जद्दा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से अपना सफ़र करने वाले हैं और कई बार यात्री ध्यान नहीं रखते हैं समय का, इसलिए उनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए सऊदी के जद्दा एयरपोर्ट प्रशासन अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए अभी आसान सुरक्षित बनाने के लिए जो यात्रा है उसके समय का निर्धारण किया है, जिसमें साफ-साफ बताया गया है कि चार घंटे पहले एयरपोर्ट पर आपको पहुंचना चाहिए। और यह आपको ध्यान रखना है कि उमरा सीजन के अंत में बड़ी संख्या में विभिन्न देशों के उमरा तीर्थयात्री लौट रहे हैं। एयरपोर्ट पर एयरलाइंस कंपनी के काउंटर निर्धारित समय पर काउंटर बंद कर देते हैं, इसलिए सभी लोग ये चीज़ों का खास ध्यान रखें। दोस्तों, आगे साफ अपडेट किया गया है कि सऊदी के जद्दा में किंग अब्दुल अजीज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की तरफ से निर्देश जारी किया गया और सेट प्रदान किया गया। कहा गया है कि सऊदी अरब में उमरा चार्टर्ड उड़ान के यात्रियों के लिए हवाई अड्डे पर जाने से पहले सभी लोगों को अभी इसका पालन करना चाहिए। जैसे कि खास बात है कि आपका जो भी आईडी है, जो भी दस्तावेज है, वो वैध होना चाहिए, टिकट भी आपके पास होना चाहिए, उड़ान के समय से आपको चार घंटे पहले पहुंचना चाहिए, छः घंटे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।